तो आज हम जानने वाले हैं कि कभी कभी ऐसा होता है कि काइन मास्टर पर वीडियो एक्सपोर्ट करते हैं तो वो एक्सपोर्ट ही नहीं होता है तो इस समय से आप भी प्रेशान है तो चैनल पर ने हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर आने वाली नए वीडियो को नुटिकेसर आप तक जरूर पहुंचे आज हम यही प्रोबलम को सॉल्ब करने वाले हैं कि काइन माश्टर एक्सपोर्ट प्रोबलम को कैसे सॉल्ब किया जाए चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि या आप कोई लेयर वगेरा यूज किये हूं उसमें ट्रांस्पारेंट हो जाता है तो आपका एक्सपोर्टिंग प्रोबलम बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे तो चलिए यहां पर हम थोड़ा सा चला कि आपको दिखा रहे हैं कि कैसे ट्रांस्पारेंट हो जाएगा तो exporting problem आपको तुरंट दिखा दिया जाएगा क्योंकि वहाँ पर जो layer आपने लगाया है वो transparent हो चुका है इसलिए आपका video exporting problem को देखने को मिलेगा तो चलिए video start करते हैं और यहाँ पर हम थोड़ा सा दिखाते हैं यहाँ पर यह layer जो हमने use किया है यह यहाँ पर transparent हो चुकी है अगर इसको थोड़ा सा इधर करेंगे तब तो यह 100 होगा लेकिन जब video को यहाँ पर चलाया जाएगा तो यह transparent हो जाएगा काइन माइस्टर में तो आप फिर से एक बार इसे को देखें चला रहे हैं आपकी सामने फिर यहाँ पर आपने आप ही यह transparent होता है तो चैनल पर नहीं हो तो प्लेज सब्सक्राइब करना न भूले और इस वीडियो को मैं दोस्तों में ज़रूस्वर करें ताकि काइन माश्टर से रिलेटेड उनको भी चानकारी मिलती रहे तो दोस्तों ऐसे लेयर आपको नहीं यूज़ करना है अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगएरा इस्तेमाल करते हैं तो उसमें क्रोमा की वगएरा आप नहीं यूज़ करेंगे और उसमें ज़्यादा लेयर वगएरा यूज़ करेंगे आपकर ज़रूर पहुचे प्रोबलम अभी भी नहीं स्वाल्ब हुआ है तो चलिए हम यहां से बेक होते हैं बेक आने के बाद यहां पर एक यहां पर अपर साइड में धेर सारा आपको सिंबल देखने को मिलेगा तो आपको यहां पर टेलिग्राम क्वेश्चन मार्क और बेल यानि नोटिफिकेशन और सेटिंग का यहां पर सिंबल दिख रहा होगा आपको क्वेश्चन मार्क वाले पर आपको क्लिक कर देना है तो चलिए यहां पर हम क्लिक कर लेते हैं किलिक करने के बाद फिर आईसा इंटरफेस हो रहा होगा आपके सामने, मैं यहां बताना चाहूंगा कि जब आप question marc पर कलिक करें उसके पहले ही अपना internet data को on रखें, कि हमने अपना internet data पहले से मैंने अल्रेडी यहाँ पर खोल रखा था तो यहाँ पर आने के बाद अब यहाँ पर जब नीचे देखेंगे तो एक option मिलेगा image support उस पर आपको click कर देना है तो चलिए यहाँ पर हम click कर लेते हैं click करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface सो होगा चैनल पर नए हो तो please subscribe करना ना भूले तो आपको मैं बता दूँ अब यहाँ पर जो आप पहले से यहाँ पर लिख गया है इसको मैं यहाँ पर cut कर लेता हूँ चैनल पर नए हो तो please subscribe करना ना भूले ताकि हर आने वाली नए वीडियो का notification आप तक ज़रूर पहुंचे तो यहाँ पर सारा cut हो चुका है अब यहाँ पर जो चीज हम बताने वाले हैं आपको वही यहाँ पर paste कर देना है same एकदम simple word में आपको बताने वाले हैं चलिए हम यहाँ पर paste करके दिखा रहे हैं यहाँ पर मैंने paste कर दिया है यहाँ पर लिखा हुआ है why my kind master video is not exporting आपको यही लिखकर आपको send पर click कर देना है बस आपको 12 से 24 घंटे में आपकी problem को solve कर दिया जाएगा चैनल पर नहीं हो तो please subscribe करना ना भूले ताकि हरानी वाली नई वीडियो को notification आप तक जरूर पहुंचे दोस्तों अमीद है यह वीडियो जरूर पसंद आई होगी मिलते हैं next video में